दोस्तों, आज हम कंपेयर करेंगे ONE UI 5.1 को लेटेस्ट ONE UI 6.0 के साथ में। तो मेरे पास में दो स्मार्टफोन है, एक तरफ है Samsung A fifty two S five G जो कि ONE UI 5.1 के ऊपर चल रहा है, और एक तरफ है Samsung A seven three five G जो कि लेटेस्ट ONE UI 6 के ऊपर यहाँ पे रन कर रहा है। तो आप क्लियरली देख सकते हो कि ये रहा ONE UI 5.1 का अपडेट जो कि एंड्रॉयड 13 के साथ में। तो ये A fifty two S five G smartphone है और ये रहा यहाँ पे A seventy three five G smartphone जो कि ONE UI 6 के ऊपर है और आपको इसमें एंड्रॉयड 14 का लेटेस्ट अपडेट देखने मिल जाता है। सबसे पहला चेंज है ONE UI 6 के अंदर जो कि कंट्रोल सेंटर का। तो आप यहाँ पे देख सकते हो कि जो न्यू वाला है वो कुछ आपको ऐसे देखने मिलता है और जो पहले था वो कुछ आपको ऐसे देखने मिल रहा था, जो कि वन हैंड से आप इजीली इसको एक्सेस कर सकते थे। लेकिन ये अभी थोड़ा सा अलग तरीके से यहाँ पे इन्होंने कस्टमाइज कर दिया है। अभी आपको वाईफाई और बीटी का ऊपर से अलग दो फिक्स टॉगल देखने मिलते हैं, आप इनको चेंज नहीं कर सकते और बीच में आपको अलग अलग सभी टॉगल्स देखने मिल जाते हैं। नीचे आपको देखने मिलता है ब्राइटनेस बार और उसके नीचे आपको देखने मिलते हैं और दो सेटिंग, डार्क मोड की और आई कंफर्ट शील्ड मोड की। तो पावर ऑन ऑफ करने का जो ऑप्शन है वो पहले के जैसे ही, यानी कि ऊपर से आप पावर ऑन ऑफ कर सकते हो ऊपर वजह से, तो वो सेटिंग आपको सेम देखने मिलती है। और जो सेटिंग का आइकॉन है वो भी आपको ऊपर ही देखने मिलता है। अगर आप देखो यहाँ पे तो ये देखिए सेटिंग, यहाँ पे आपको सेटिंग देखने मिलती है। लेकिन हम यहाँ पे बात करते हैं एडिट की इस पैनल को, तो ये एडिट थोड़ा अलग तरीके से हो जाता है। तो यहाँ पे जो नया यूआई आपको देखने मिलता है, इसमें आप टॉप सिक्स जो आपके टॉगल्स है उनको आप एडिट कर सकते हो, यानी कि आप यहाँ से निकाल सकते हो, आपको जो नहीं चाहिए आप यहाँ से उनको ऐड भी कर सकते हो जो आपको यहाँ पे चाहिए। और आपको अगर कंप्लीट ये पूरा पैनल चेंज करना है यानी कि इन टॉगल्स का, तो आपको अभी एडिट करने के बाद में को फुल के ऊपर एडिट करना पड़ेगा। तो आप यहाँ पे सभी कुछ टॉगल्स को ऐड और रिमूव कर सकते हो। पहले क्या था कि आप यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते थे, जो कि आप अभी भी कर सकते हो, लेकिन अभी अच्छी बात क्या है कि आप इसको माइनस करोगे तो ये निकल जाएगा और प्लस करोगे तो ऐड हो जाएगा। तो आपको यहाँ पे अच्छी बात ये नए से देखने मिल जाती है। और ONE UI 5.1 में आपको सिंपल से तीन डॉट के ऊपर जाना पड़ेगा, उसके बाद में एडिट बटन, और आप फिर यहाँ से सभी टॉगल्स को ऐड और रिमूव कर सकते हो। लेकिन यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप ही है, यहाँ पे आपको प्लस माइनस नहीं मिलता, जो कि आपको यहाँ पे मिल जाता है। और एक नया ऑप्शन आपको ONE UI 6 में देखने मिलता है जो कि है क्विक सेटिंग इंस्टेंट एक्सेस। तो ये अगर आप ऑन कर लेते हो, जो कि मैंने ऑन करके रखा हुआ है, तो आपका जो फोन है दो हिस्सों में बढ़ जाता है, कैमरा के इधर कैमरा के उधर। जैसे कि मैं लेफ्ट टॉप कॉर्नर से अगर नीचे स्वाइप डाउन करूंगा तो ये देखिए यहाँ पे सबसे पहले आती है नोटिफिकेशन, उसके बाद में आपको टॉप सिक्स टॉगल यहाँ पे देखने मिलते हैं। थोड़ा और नीचे करूंगा तो आपको फिर यहाँ पे पूरा कंट्रोल सेंटर देखने मिल जाता है। लेकिन मुझे अगर चाहिए ओनली कंट्रोल सेंटर तो मैं टॉप राइट से नीचे स्वाइप डाउन करूंगा और यहाँ पे मुझे बस कंट्रोल सेंटर देखने मिलेगा, मुझे कोई भी नोटिफिकेशन देखने नहीं मिलेगी। अगला चेंज आपको सेटिंग में देखने मिलता है। तो ये देखिए पहले क्या था कि आपको डिवाइस केयर और बैटरी का एक ही ऑप्शन था, लेकिन अभी आपको देखने मिलता है अलग अलग ऑप्शन। ये देखिए आपको यहाँ पे बैटरी देखने मिलती है और उसके बाद में आपको डिवाइस केयर का ऑप्शन नीचे अलग से देखने मिल जाता है, जो कि ये रहा डिवाइस केयर का ऑप्शन। तो अभी यहाँ पे ये चेंज आपको देखने मिलता है, जो कि पहले सात में ही था। अगला चेंज है वी ओ एन आर को लेकर के। तो दोनों फ़ोन फाइव जी है, लेकिन अभी आपको वन you six के बाद में सैमसंग ए तिहत्तर के अंदर देखने मिलता है वी ओ एन आर का ऑप्शन। तो आपको जाना है सेटिंग के अंदर और आपको यहाँ पे देखने मिलता है सिंपल से मोबाइल एंड नेटवर्क के अंदर वी ओ एन आर का ऑप्शन, यानी कि वॉइस ओवर फाइव जी आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने मिलता है। तो आप इसको इनेबल कर सकते हो। और जो फाइव पॉइंट वन है यहाँ पे आपको ऐसे कनेक्शन में कोई भी नया सा ऑप्शन वी ओ एन आर का देखने नहीं मिलता। हम जाते हैं मोबाइल नेटवर्क में, तो यहाँ पे आप देख सकते हो आपको नहीं मिलता वी ओ एन आर का ऑप्शन। अगला चेंज है कैमरा ऐप के अंदर। तो पहले क्या था वन you आई 5.1 के अंदर जो एस्पेक्ट रेशो इसी में ही आपका जो था रिजोल्यूशन था, लेकिन अभी क्या है कि आपका जो मेगापिक्सल है वो अलग से आपको देखने मिलता है वन you आई सिक्स के अंदर। ये देखिए 32 मेगापिक्सल और क्लिक करोगे तो 12 मेगापिक्सल। तो आप अपने हिसाब से यहाँ पे मेगापिक्सल चेंज कर सकते हो। और आपको साइड में अलग से देखने मिलता है एस्पेक्ट रेशियो का ऑप्शन, जो कि three is to four, nine is to sixteen, one is to one और फुल। तो ये आपको अलग से देखने मिलता है, तो ये थोड़ा ईजी हो जाता है। अभी हम जाते हैं वीडियो के अंदर। तो पहले क्या था वन you आई 5.1 के अंदर ये देखिए सब कुछ अभी मिक्सड अप है। ये देखिए H D, full H D, U H D और आपको नीचे एफ पी एस देखने मिल रहा था। लेकिन न्यू अपडेट के बाद में क्या है, सब कुछ यहाँ पे खुला खुला सा हो चुका है। जैसे कि आप यहाँ पे क्लिक करते हो तो ऊपर बाजू आपको देखने मिलता है U H D, full H D और एच डी, यानी कि यहाँ पे मिलता है आपको साइज, और नीचे आपको देखने मिलता है एफ पी एस का ऑप्शन। तो ये और हम बात करें नए कुछ फीचर्स की, तो वो तो कुछ ऐड हुए नहीं है, लेकिन जो चेंजेस थे वो तो आपको डेफिनेटली देखने मिल जाते हैं। तो बात हम करें शटर स्पीड की, तो वो यहाँ पे इंप्रूव हुआ नहीं है। दोनों ही फोन में आपको स्नैपड्रैगन सेवन सेवेंटी एट जी का चिपसेट देखने मिलता है, लेकिन शटर स्पीड पहले था वैसे, जैसे कि आप यहाँ पे क्लिक करते हो लगातार तो यहाँ पे थोड़ा स्लो ही है, और ये भी थोड़ा आपको स्लो ही देखने मिलता है। हम जाते हैं सेटिंग में, तो यहाँ पे और भी कुछ चेंजेस है, जैसे कि आपको यहाँ पे ऑप्शन देखने मिल रहा है वन you आई सिक्स के अंदर swipe up down to switch cameras. तो ये देखिए आप इसको बंद भी कर सकते हो, जैसे कि ये पहले इनेबल होता था, ऑलरेडी यहाँ पे इस फोन में इनेबल है, यानी कि ऑप्शन आपको देखने मिलता ही नहीं है 5.1 के अंदर। ये क्या चीज़ है, जैसे कि अगर आप देखो तो ये कैमरा यहाँ पे स्विच हो रहा है, ये देखिए फ्रंट और रियर के अंदर ऐसे, तो आप यहाँ पे इसको बंद कर सकते हो। ये देखिए हमने बंद कर दिया, swipe up down to switch cameras, तो हमने यहाँ पे बंद कर दिया। ये देखिए स्विच अभी नहीं होगा, तो अभी आप 6 के अंदर ये बंद कर सकते हो। नेक्स्ट हम जाते हैं वाटर मार्क में, तो यहाँ पे भी कुछ चेंजेस है जो कि आपको मैं दिखा देता हूँ। तो हम जाते हैं वाटर मार्क में, हल्के फुल्के चेंजेस है, जैसे कि अगर आप देखो डेट एंड टाइम यहाँ पे अभी अलग अलग हो चुका है, डेट एंड टाइम। और यहाँ पे पहले बस सिंपल से टैप था, यानी कि ओके कर दो निकल जाओ। अभी क्या है कि आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हो, डेट के टाइम पे आपको यहाँ पे तीन फॉर्मेट मिल जाते हैं और आपको टाइम के अंदर भी आपको दो फॉर्मेट देखने मिल जाते हैं। पहले फॉन्ट में आपको बस तीन ही फॉन्ट है, लेकिन अभी एक फॉन्ट ऐड कर दिया है जो कि है रोबोटो वाला, पहले रोबोटो नहीं था। और जो अलाइनमेंट है वो बिल्कुल दोनों में सेम है, लेफ्ट मिडल या फिर राइट, लेकिन आप इसको ऊपर नीचे स्विच कर सकते हो, पहले ये नहीं था, अभी आप कर सकते हो। ये देखिए ये जा रहा है ऊपर, ये आ रहा है नीचे। अगर आप मिडल लेते हो, लास्ट लेते हो, तो ये देखिए ऊपर नीचे यहाँ पे आप कर सकते हो इसको। तो ये आपको यहाँ पे चेंजेस देखने मिल जाते हैं। नेक्स्ट है पोर्ट्रेट मोड, यहाँ पे बड़ा कोई चेंज नहीं है, लेकिन बस आप जो ब्लर एडजस्ट कर रहे थे ये पहले कुछ ऐसे था, अभी आपको ऐसे देखने मिलता है। ये देखिए, तो यहाँ पे आप इस तरह से एडजस्ट कर सकते हो। ये देखिए कुछ ऐसे आप इसको एडजस्ट कर सकते हो। तो ये थोड़ा आपको एनिमेशन चेंज होके मिल जा रहा है। और पहले जो सुपर स्टेडी मोड था, यहाँ पे कुछ ऐसे हाथ का निशान था, तो ये देखिए, लेकिन अभी ये हो चुका है ऐसे भागने वाला बंदा। बात अगर हो रही है कैमरा की तो आपको नया सा फीचर देखने मिलता है ONE UI 6 के अंदर। लॉन्ग प्रेस करना है आपको, बस सिंपल से होम स्क्रीन के ऊपर आपको जाना है, विजेट में आपको यहाँ पे देखने मिलता है कैमरा का ऑप्शन, और यहाँ पे आपको देखने मिलता है कैमरा विजेट, जो कि आपको ऐड कर लेना है। आप यहाँ पे ऐड करोगे तो आपको कुछ ऐसे देखने मिलता है लेआउट। तो यहाँ पे क्या है कि आप कुछ भी अपना नाम डाल सकते हो, यानी कि आपको जो भी मोड सेलेक्ट करना है, यानी कि ये एक्चुअल में करता क्या है कि आप डायरेक्टली आप शॉर्टकट क्रिएट कर सकते हो कुछ भी कैमरा के लिए। जैसे कि अगर आपको यहाँ पे वीडियो मोड ओपन करना है तो मैं यहाँ पे वीडियो डाल दूंगा, ये देखिए वीडियो मैं सेव कर दूंगा। और यहाँ पे स्टार्टिंग मोड क्या है, तो कौन सा कैमरा ओपन होना चाहिए, रियर या फिर फ्रंट। तो मैं फ्रंट कैमरा ओपन करना चाहूँगा और साथ ही में वीडियो मोड ओपन होना चाहिए। ओके, अगर मुझे चाहिए कि फ्रंट कैमरा के अंदर मुझे चाहिए यहाँ पे नाइट मोड, तो नाइट मोड भी चालू हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे करता हूँ वीडियो के ऊपर, और यहाँ पे सिलेक्ट करना है मुझे कहाँ पे सेव करना है, कौन से फोल्डर में। और यहाँ पे विजिट बैकग्राउंड भी आप सिलेक्ट कर सकते हो, पिछला करंट कोई फोटो, या फिर मैं सिलेक्ट कर लूँगा कुछ भी यहाँ पे इमेज के अंदर से या फिर गैलरी के अंदर से सेव कर दूंगा। तो ये देखिए यहाँ पे सिलेक्ट हो चुका है, और आप इसको उस तरह से छोटा बड़ा भी कर सकते हो। ये देखिए, तो ये देखिए आप इसको छोटा बड़ा कर सकते हो, लॉन्ग प्रेस करने के बाद में छोटा बड़ा भी हो जाएगा। इसका फ़ायदा क्या है, आप जब भी इसको टैप करोगे तो ये देखिए जो आपने एक्शन डाली हुई है, फ्रंट कैमरा ओपन हो रहा है, ये देखिए, और यहाँ पे आपका वीडियो मोड ओपन हो रहा है। तो आप यहाँ पे अपने हिसाब से कस्टमाइज कर सकते हो। नेक्स्ट टाइम जाते हैं गैलरी में, तो यहाँ पे भी चेंजेस है। जैसे कि आपने यहाँ पे जाना है गैलरी के अंदर और आपको कोई भी फोटो सिलेक्ट कर लेनी है, जैसे और मैंने ये वाली सिलेक्ट, सिलेक्ट कर ली। तो जैसे मैं स्वाइप अप करूंगा तो ये देखिए आपको यहाँ पे तीन ऑप्शन मिल जा रहे हैं, रीमास्टर और साथ ही में पोर्ट्रेट इफेक्ट और ऑब्जेक्ट इरेजर। यहाँ पे ऐसे कुछ भी ऑप्शन नहीं मिल रहा है, तो यहाँ पे आपको सेटिंग में जाना पड़ेगा इसके लिए अलग अलग तरीके से। यहाँ पे आप यहाँ से सब कुछ कर सकते हो। यहाँ पे आपको यहाँ पे आई का ऑप्शन भी देखने मिल जाता है, तो ये ईजी हो जाता है सब कुछ यहाँ पे एडिट करना। अगला फीचर है कॉपी एडिट का। तो अगर आपको किसी फोटो को एडिट करना हो, जैसे कि मैं इस फोटो को एडिट कर रहा हूँ, तो जैसे मैंने इस फोटो को एडिट कर लिया, जैसे कि यहाँ पे ये मैंने फिल्टर अप्लाई कर ली, उसके बाद में ब्राइटनेस वगैरह यहाँ पे इनहेंस कर ली, यानी कि फोटो बहुत ही अच्छे से मैंने एडिट कर लिया और मुझे लगता है कि यही एडिटिंग मुझे अगले फोटो के ऊपर चाहिए, तो मैं यहाँ पे ज़्यादा मेहनत नहीं करूँगा, इसको सेव तो कर लूँगा। साथ ही मैं यहाँ पे तीन डॉट के ऊपर जा करके यहाँ पे मैं करूँगा यहाँ पे कॉपी एडिट, यानी कि जो मैंने एडिटिंग की है इस फोटो के ऊपर ये मैं कॉपी कर लूंगा और फोटो को यहाँ पे सेव कर दूंगा। और फिर यही एडिटिंग मैं किसी और फोटो के ऊपर अप्लाई करना चाहता हूँ तो मैं जाऊँगा इस फोटो के ऊपर, ये देखिए, या फिर इस फोटो के ऊपर, और यहाँ पे मैं तीन डॉट के ऊपर जा करके पेस्ट एडिट कर दूंगा। थोड़ा टाइम लगेगा लेकिन एडिटिंग इसके ऊपर पेस्ट हो जाएगी। ये देखिए एडिटिंग पेस्ट हो चुकी है और ये फोटो एडिट हो चुका है। अगला फीचर है अंडू रेडू का। तो अगर आप मान लो किसी फोटो को एडिट कर रहे हो, जो भी आप एडिटिंग कर रहे हो, तो आपको क्या है ना कि आप जैसे एडिट करोगे तो फिर क्या होता है कि जैसे मैं इसको यहाँ पे एडिट कर रहा हूँ तो ये देखिए मैंने मान लो कुछ एडिट किया, ये एडिट किया, उसके बाद में मैंने ये एडिट किया, ओके। और मुझे अगर एडिटिंग थोड़ी सही नहीं लग रही तो मैं यहाँ पे अंडू रेडू नहीं कर सक रहा हूँ। जैसे कि मुझे डायरेक्टली यहाँ पे बैक जाना पड़ेगा और यहाँ पे डिस्कार्ड हो जाएगा पूरा का पूरा मेरा एडिटिंग यहाँ पे कोलैप्स हो जाएगी। लेकिन यहाँ पे क्या है कि मैं यहाँ पे अंडू रेडू कर सकता हूँ। जैसे कि मैंने यहाँ पे इतनी एडिटिंग कर ली है, मुझे ये पसंद आ रही है एडिटिंग, और फिर मैं बाद में इसको भी यहाँ पे एक फिल्टर ऐड कर लूँगा। अभी मैंने यहाँ पे इसको क्रॉप कर दिया मान लो, और मुझे लगता है कि नहीं यार ये कुछ सही नहीं हो रहा, तो मैं यहाँ पे फिर से बैक जाऊँगा। ये देखिए अंडू हो रहा है और फिर से मैं रेडू कर सकता हूँ। तो, तो जो मेरी गलतियाँ है उसको मैं यहाँ पे सुधार सकता हूँ, जबकि ये ONE UI 5.1 में पॉसिबल नहीं था। अगला फीचर्स है drag and drop with two hand copy paste वाला। तो ये देखिए ये है ONE UI 5.1 और ये 6। तो जैसे मैं ये दो फोटो को सिलेक्ट करता हूँ और यहाँ पे मुझे इन दोनों फोटो को यहाँ पे कहीं और पे पेस्ट करना है, तो ये देखिए बस यहाँ से मैं कर रहा हूँ इसको, तो ये कहीं पे भी और मूव नहीं हो रही है। देखिए मैं इसको लॉन्ग प्रेस कर रहा हूँ, ये कहीं पे भी यहाँ पे दूसरे हाथ से मूव नहीं हो सकती, ये देखिए नहीं हो सकते। लेकिन यहाँ पे क्या है कि 6 के बाद में मैंने इन फोटो को सिलेक्ट किया और मैं इनको लॉन्ग प्रेस करूँगा इस तरीके से, तो ये मेरे हाथ में आ गई, ये देखिए फ़ोटोज़, और मैं वो कहीं पे भी पेस्ट कर सकता हूँ। तो ये वन हैंड से मैंने इसको सिलेक्ट कर लिया और ये दूसरे हाथ से मैं इसको कहीं पे भी पेस्ट कर सकता हूँ, किसी भी फोल्डर के अंदर या फिर किसी भी ऐप के अंदर। जैसे कि मेरे फ़ोन में अगर व्हाट्सअप है तो वहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूँगा, या फिर इंस्टाग्राम में जाऊँगा तो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर सकता हूँ। तो एक हाथ से मैं इसको कॉपी करूँगा और एक हाथ से मैं इसको कहीं पे भी जो है यहाँ पे मैं इसको मान लो यहाँ पे मैं इसको पेस्ट कर दूँगा। ये देखिए, तो ये है टू हैंड के साथ में आप कॉपी पेस्ट कर सकते हो, drag and drop with two hand copy paste वाला ऑप्शन, जो कि सब तरफ काम करता है ONE UI 6 के बाद में। नेक्स्ट फीचर्स है जो कि है सिक्योरिटी से रिलेटेड, जो कि है ऑटो ब्लॉकर का। तो आपको यहाँ पे जाना है सिंपल से सिक्योरिटी एंड प्राइवेसी के अंदर, तो आपको यहाँ पे देखने मिलता है नया सा ऑप्शन जो कि है ऑटो ब्लॉकर का, जो कि आपको 5.1 में देखने नहीं मिलता, जो कि एक मैकाफी का फीचर्स है। आप इसको ऑन जरूर से कर लेना अगर आपने ONE UI 5.1 के बाद में 6 का अपडेट कर लिया है तो। जैसे कि block command by USB cable और आखिरी में block software update by USB cable. तो कोई भी इंटेंशनली या फिर जानबूझ के यूएसबी केबल के थ्रू आपके फ़ोन में कुछ भी ऐसे मालिशियस सॉफ्टवेयर वगैरह इंस्टॉल नहीं कर पाएगा। तो एक्स्ट्रा सिक्योरिटी आपको ऑटो ब्लॉकर के अंदर मिल जाती है, जो कि आपको 5.1 में नहीं है। नेक्स्ट है लॉक स्क्रीन कस्टमाइजेशन। तो आपको सिंपल से लॉक स्क्रीन के ऊपर ऐसे लॉन्ग प्रेस करना है और फिर यहाँ पे भी लॉन्ग प्रेस करना है और फिर आपको लॉक अनलॉक करना है। उसके बाद में आप यहाँ पे लॉक स्क्रीन कस्टमाइज कर सकते हो। तो यहाँ पे पहले क्या था कि आप जो है इस क्लॉक आइकॉन को इस तरीके से ऐसे छोटा बड़ा तो कर सकते थे। ये देखिए छोटा बड़ा तो यहाँ पे भी हो रहा है, इसको ऐसे छो-, बड़ा छोटा तो कर सकते हो, लेकिन इसको आप मूव भी कर सकते हो। अभी ये देखिए मूव हो जा रहा है, लेकिन ये पहले ऐसे बस छोटा बड़ा हो रहा था, लेकिन ये मूव नहीं होता था। ये देखिए छोटा बड़ा हो रहा है लेकिन मूव नहीं हो रहा है, ये देखिए ऊपर नीचे नहीं हो रहा। तो यहाँ पे आप मूव कर सकते हो। यहाँ पे आपको तीन नए फॉन्ट मिल जाते हैं जो कि आखिरी वाले, ये देखिए 1 2 3। और साथ ही में ये जो क्लॉक स्टाइल है ये भी यहाँ पे ऐड हो चुकी है, जो कि पहले नहीं थी, तो यहाँ पे ये भी ऐड हो चुकी है। नेक्स्ट हम बात करें हॉटस्पॉट की, तो आप अगर जाते हो हॉटस्पॉट में ONE UI 6 के बाद में, तो आपको सेटिंग में जाना है, जाना है आपको कनेक्शन के अंदर। यहाँ पे आपको देखने मिलेगा मोबाइल हॉटस्पॉट एंड टेदरिंग। आपको जाना है मोबाइल हॉटस्पॉट में। तो आप जिसको भी हॉटस्पॉट दे रहे हो आप उसके एक्टिविटी को ट्रैक कर सकते हो। जैसे कि ये जो स्मार्टफोन है A fifty two S five G है, ये कनेक्टेड है ए सेवेंटी थ्री फाइव जी के ऊपर, तो यहाँ पे दिखाएगा। ये देखिए, तो यहाँ पे ये कितना डाटा यूज़ कर रहा है जो कि आपको लाइव दिखाएगा। तो जैसे कि मैं अभी यहाँ पे प्ले कर रहा हूँ कुछ भी, तो यहाँ पे ये देखिए लाइव यहाँ पे जो है वो डाटा यूज़ हो रहा है, वो आपको सब कुछ दिखाएगा, ये चेंज होते रहेगा। ओके, और इसको मैं लिमिट भी कर सकता हूँ, जैसे कि मुझे लगता है कि भाई मैं जो हॉटस्पॉट दे रहा हूँ किसी भी स्मार्टफोन को तो वो कितना देना चाहिए, जैसे कि यहाँ पे उसकी लिमिट मैं सेट कर सकता हूँ। तो यहाँ पे मैं लिमिट सेट कर सकता हूँ, जैसे कि मैंने पाँच सौ एम बी किया है तो मैं इसको दो सौ एम बी भी सेट कर सकता हूँ। दो सौ एम बी के बाद में फिर ये नेट जो है वो बंद हो जाएगा, सामने वाला यूज़ नहीं कर पाएगा मेरा हॉटस्पॉट। और यहाँ पे मैं टाइम लिमिट भी सेट कर सकता हूँ, जैसे कि मुझे लगता है कि मैं बस उसको दस मिनट तक ही यहाँ पे हॉटस्पॉट देना चाहता हूँ तो दस मिनट ही उसका जो है वो नेट चलेगा, यानी कि हॉटस्पॉट ऑन रहेगा बट वो उसका नेट नहीं चलेगा। और आप इसको ऐसे पॉज भी कर सकते हो, पॉज करोगे तो यहाँ पे जो है वो सामने वाले का नेट जो है वो बंद हो जाएगा। देखिए अभी जो नेट नहीं चल रहा है और मैं इसे इसको रिज्यूम करूँगा तो यहाँ पे नेट चलना ऑन हो चुका है। तो ऐसे छोटे बड़े चेंजेस आपको वन you आई सिक्स में देखने मिलते हैं। आप यहाँ पे देखो विजिबली ये ब्राइटनेस बार कैसे दिख रहा है और यहाँ पे सिक्स के बाद में यहाँ पे थोड़ा सा बदल चुका है। तो ऐसे आपको थोड़े बहुत हल्के फुल्के चेंज हर तरफ देखने मिलेंगे। तो जैसे कि यहाँ पे फॉन्ट भी थोड़ा अलग हो चुका है। बात हम करें स्मूथनेस की तो वो थोड़ी आपको बेटर मिलेगी वन you आई सिक्स के अंदर। वैसे बात हम करें एनिमेशन की, ऐप ओपन क्लोज की, तो जैसे कि वो डिपेंड करेगा आपके चिपसेट के ऊपर भी कि भाई कौन सा चिपसेट आपके फ़ोन में लगा हुआ है। जैसे कि दोनों फ़ोन में सेवन सेवेंटी एट जी है तो यहाँ पे दोनों फ़ोन बिल्कुल सही परफॉर्म कर रहे हैं। लेकिन बात हम करें स्मूथनेस की तो थोड़ा सिक्स के बाद में स्मूथनेस बढ़ी तो हुई है, तो यहाँ पे थोड़ा फील भी होता है। तो ये देखिए वैसे तो यहाँ पे दोनों में आपको देखो जो एनिमेशन है या फिर स्क्रॉलिंग वगैरह स्पीड वगैरह आपको बिल्कुल फाइन देखने मिल रहा है, कोई दिक्कत नहीं है। अगर आप ऐप ओपनिंग क्लोजिंग करोगे तो वो भी बिल्कुल दोनों में बिल्कुल फास्ट है, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन सिक्स के बाद में ये थोड़ा सा आपको फास्ट देखने मिलेगा, तो यानी कि ओवरऑल जो सिक्स है वो फाइव से थोड़ा बेटर तो है। बाकी तो कुछ ऐसा आपको मेजर सा इशू देखने नहीं मिलता वन you आई सिक्स के बाद में, जैसे कि यहाँ पे स्क्रीन बर्निंग का इशू या फिर बात हम करें यहाँ पे ग्रीन लाइन का इशू, कुछ भी ऐसे दिक्कत आपको नहीं मिलती, आप बिंदास अपडेट कर सकते हो।